REWA जिले में पुलिस मादक पदार्थों के खिलाफ कार्रवाई करने की बात करती है और छुटपुट कार्रवाई कर खानापूर्ति भी कर रही है, लेकिन बड़े तस्कर अभी भी पुलिस के लिए चुनौती बने हुए हैं। ताज़ा मामला गढ़ थाना क्षेत्र का है, जहां विगत दिनों उत्तर प्रदेश से लाई गई नशीली कफ सिरप पकड़ी गई थी, जिसमें दो नाबालिगों को पुलिस ने हिरासत में लिया था, जबकि एक नामी कारोबारी गौरव सिंह का नाम भी सामने आया था। किशोरों से पूछताछ के दौरान गौरव सिंह को भी पुलिस ने आरोपी बनाया है। पुलिस गौरव सिंह को पकड़ने में असफल साबित हो रही है या पकड़ना नहीं चाहती, यह तो वह जाने पर आरोपी सोशल मीडिया में पिस्टल के साथ अपनी फोटो वायरल, आरोपी खुली चुनौती दे रहा है। बताया जाता है कि क्षेत्र में दहशत फैलाने की नीयत से आरोपी ने पिस्टल के साथ सोशल मीडिया में अपनी फोटो वायरल किया है। उक्त फोटो गौरव सिंह पिता पुष्पेंद्र सिंह निवासी दगड़दुआ की बताई जाती है। यह भी बताया जाता है कि विगत कई वर्षों से आरोपी मादक पदार्थों के अवैध कारोबार से संलिप्त है, जिसके खिलाफ 1 सितंबर को गढ़ पुलिस ने एनडीपीएस एक्ट की धारा के तहत मामला पंजीबद्ध किया है। ऐसे में पिस्टल के साथ सोशल मीडिया में फोटो वायरल करना यह दिखाता है कि आरोपी को पुलिस का खौफ नहीं है। अब देखने वाली बात यह है कि ऐसे आरोपियों पर पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन क्या कार्रवाई करते हैं।